हेलो एवरीवन, स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel David Meher official में। दोस्तों, यहाँ पे आज हम सीखेंगे कि अगर आपने किसी को Copyright Strike दिया है तो उनमें से जो Copyright Strike है, अगर आपने अपने मन फिरा लिया, मान लीजिए आपने उस स्ट्राइक को हटाना चाहते हैं, तो आप किस तरह से उनके जो स्ट्राइक है आप हटाएंगे। तो ये सारे जो ट्यूटोरियल है प्रैक्टिकल ही होगा, आपके आंखों के सामने आप खुद ही देख सकते हैं और यहाँ से आप सीख सकते हैं। तो हमारे इस चैनल डेविड मेहर ऑफिशियल में आप सभी को स्वागत करते हैं। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो हमारे YouTube channel David Meher official को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑल कीजिए। तो चलिए जो अपडेट है उसकी तरफ हम बढ़ते हैं। देखिए, एक दोस्त है, उनका मैंने Copyright Strike दिया था, जिन्होंने मेरे चैनल से ही एक ही वीडियो अपलोड कर दिया था। ये मेरा ही वीडियो है, उन्होंने अपलोड किया था, तो मैंने उनकी जो वीडियो को रिमूव कर दिया यूट्यूब की तरफ से, और उन्हीं के वीडियो को मैंने फिर से जब बातचीत हुआ ना, तो उनके वीडियो को दोबारा मैं रिट्रैक्ट कर रहा हूँ। तो उसके लिए देखिए, आपको पहले अपने जो वाई टी स्टूडियो है, आपको अपने वाई टी स्टूडियो में जाना होगा। मान लीजिए ये आपका डैशबोर्ड है, आपको ये लेफ्ट कॉर्नर में बहुत सारे ऑप्शंस है, आपको कॉपीराइट के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो आपके सामने चार ठो यहाँ पे टैब खुलेगा। मैचेस है, रिमूवल रिक्वेस्ट, मैसेजेस, आर्काइव। तो इनमें से आपको रिमूवल रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करना होगा। मान लीजिए यहाँ पे जब आपने क्लिक कर दिया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप जितने लोगों को स्ट्राइक दिए हैं और जिन जिन लोगों का वीडियो आपने हटाया है, पूरा का पूरा लिस्ट आ जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, मैंने ये दोस्त का यहाँ पे जो मैंने स्ट्राइक दिया था, टेक्निकल सूर्या एक चैनल है, इनके चैनल पर मैंने स्ट्राइक दिया था। तो इनके चैनल पर ये जो स्ट्राइक मुझे हटाना है, तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ कि पहले ये जो वीडियो है, इसके राइट कॉर्नर में देखिए एक्सपांड ऑप्शन है, ये एक एरो मार्क है, डाउन एरो। जब आप क्लिक करेंगे तो ये एक्सपांड हो जाएगा, और एक्सपांड होने के बाद यहाँ पे दो ठो लिंक आएगा। सामने एक तो इन्फ्रिंजिंग वीडियो यूआरएल, जो कि उन्हीं के वीडियो है, उन्हीं के चैनल पे डाला हुआ वीडियो का यूआरएल है, और ये जो है YouTube URL of my original video, यानी कि ये मेरा ही वीडियो है। आपको भी ऐसे ही दिखाई देगा आपके जो डैशबोर्ड में। फिर आपको इस लिंक को कॉपी करना है। तो कॉपी करने से पहले आपको जीमेल पे जाना होगा।
मान लीजिए आपको जब आप गूगल पे लिखेंगे रिट्रैक्ट ए कॉपीराइट इन्फ्रिंजमेंट जब आप लिखेंगे तो लिखने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस आपको दिखाई देगा, आपके सामने होगा। पर मैं आपको सीधे से बता रहा हूँ कि जब आप हटाना चाहते हैं तो एक ईमेल है, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है copyright at the rate white YouTube dot com, यही वो ईमेल है। इस ईमेल पे आपको एक मेल भेजना होगा। मान लीजिए आप जिस ईमेल पे अपना जो यूट्यूब अकाउंट खुला हुआ है उसी ईमेल पे, उसी जीमेल पे आपको एक मेल भेजना होगा। तो इसके लिए देखिए मैंने अपना जीमेल अकाउंट भी खोल लिया, यहाँ पे कंपोज कर रहा हूँ, एक मेल कंपोज कर रहा हूँ। मेल कंपोज कैस, कैसे करना है, क्या क्या करना है, वो सारा चीज़ ये वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। और इसके जो डेमो फॉर्मेट है वो भी जो डिस्क्रिप्शन में दिया दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको पेस्ट करना होगा, यहाँ पे जिस मेल को आपने उठाया है सही मेल यहाँ पे डालना होगा टू में। फिर सब्जेक्ट में आपको लिखना होगा रिट्रैक्ट Copyright Strike, यहाँ पे लिखना होगा रिट्रैक्ट Copyright Strike. जैसे आप लिखेंगे रिट्रैक्ट कॉपीराइट रिक्वेस्ट लिखना होगा। रिक्वेस्ट जैसे आप लिखेंगे फिर आपको नीचे ये सब्जेक्ट में आपने लिख लिया रिट्रैक्ट कॉपीराइट रिक्वेस्ट। उसके बाद आपको नीचे लिखना होगा अपना जो वीडियो आके वीडियो के जो यूआरएल है उससे पहले आपको hello team I want to retract my copyright request यही लिखना होगा, जैसे मैं लिख रहा हूँ। Hello team I want to retract my copyright strike. जब आप ऐसे लिखेंगे फिर उसके बाद वीडियो यूआरएल लिखना होगा। आपके सामने जो बॉक्स है यहाँ पे लिखना होगा वीडियो यूआरएल। लिखने के बाद यहाँ पे दो बिंदी आपने दे दिया। उसके बाद आपको उसी वीडियो जो इन्फ्रिंजिंग वीडियो है उसकी जो लिंक है कॉपी करने के बाद कॉपी देखिए यहाँ पे जो आपको मेल लिखना है copyright at the YouTube dot com, फिर सब्जेक्ट में लिखना होगा रिट्रैक्ट कॉपीराइट रिक्वेस्ट, फिर उसके बाद जो मैसेज बॉडी है यहाँ पे लिखना होगा hello team I want to retract my copyright strike, उसके बाद वीडियो यूआरएल, फिर दो बिंदी दे के यहाँ पे जो यूआरएल उन्हीं का आपने वीडियो जो रिमूव किया था उन्हीं वीडियो का यूआरएल आपको यहाँ पे पेस्ट करना होगा। जब आप पेस्ट कर लिया इतना सारा कंप्लीट होने के बाद, उसके बाद आपके सामने जो नीचे है यहाँ पे आप रिगार्ड लिख सकते हैं। रिगार्ड्स लिखने के बाद आपके नाम लिखना होगा, पूरा नाम जो कि आपके ऑफिशियल नाम है। लिखने के बाद आप यहाँ पे सेंड पर क्लिक करेंगे। जैसे आपने सेंड पर क्लिक कर दिया आपके सामने एक सेंड मैसेज आ जाएगा। तो इसके बाद आपके जो मैसेज है इसको यूट्यूब टीम जो है वो वेरीफाई करेंगे, इसके ऊपर रिव्यू करेंगे। उसके बाद वो वीडियो जो स्ट्राइक था स्ट्राइक हटा दिया जाएगा और वीडियो को भी वो लोग वापस ले देंगे। यहाँ पे जो उनके जो चैनल पे वापस लेने के लिए वो प्रोसीड कर देंगे। तो यही था प्रोसेस कि आप कैसे अपने जो स्ट्राइक है दूसरों के चैनल पे जब आप स्ट्राइक देते हैं तो उनको कैसे आप रिमूव कर सकते हैं। ये छोटा सा प्रोसेस था, आप सभी के लिए प्रैक्टिकल था। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। Thank you so much, thank you for watching.